अगले एक वर्ष में होने जा रही भर्तियों के लिए कैलेंडर आयोग के द्वारा जारी कर दिया गया है। शिक्षक भर्ती का मामला सदन में उठा, जिस पर माननीय बेसिक शिक्षा मंत्री जी ने क्या कुछ कहा है ये जानना आपके लिए बेहद जरूरी है, क्योंकि प्रदेश भर के युवा अब उनका विरोध करने लगे हैं। साथ ही बात करेंगे उत्तर प्रदेश में आचार संहिता कब लगेगी विधानसभा चुनाव 2022 को देखते हुए, क्योंकि जैसे ही आचार संहिता की घोषणा होगी नई शिक्षक भर्ती की संभावनाएं शून्य हो जाएंगी, ये जानना बेहद जरूरी है। साथ ही बात करेंगे सीटेट पेपर के बारे में, जो भविष्य में परीक्षाएं होने जा रही है उस पर क्या प्रभाव पड़ रहा है, परीक्षा होगी अथवा नहीं। साथ ही बात करेंगे डीएलएड मूल्यांकन के संदर्भ में एक बड़ी कार्रवाई पीएनपी के द्वारा की गई है, इसके बारे में भी विस्तारपूर्वक चर्चा करेंगे और शिक्षा जगत से जुड़े कुछ अन्य खबरों को भी डिटेल में देखने वाले हैं, अंत तक बने रहिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज और आप देख रहे हैं Career Bit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। एसएससी यानी कि स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के द्वारा अगले एक वर्ष में होने जा रही भर्तियों के लिए यहाँ पर कैलेंडर जारी किया गया है। आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। सबसे पहले सीजीएल 2021 का एग्जामिनेशन 23 दिसंबर 2021 से प्रारंभ हो रहा है और 23 जनवरी 2022 तक ये परीक्षा चलेगी। और इसके अलावा आप देख सकते हैं कुल 15 परीक्षाओं के लिए एग्जाम कैलेंडर जारी किया गया है एसएससी के द्वारा। स्क्रीन पर आप आर्टिकल देख पा रहे होंगे, एसएससी एक वर्ष में कराएगा 15 भर्ती परीक्षाएं। उत्तर प्रदेश में नई प्राथमिक स्तर की शिक्षक भर्ती के लिए लगातार अभ्यर्थी संघर्ष कर रहे हैं। इसके बीच में वर्ष 2022 में होने जा रही चुनाव को लेकर के आचार संहिता कब लगेगी, इसके संबंध में आप एक आर्टिकल देख पा रहे होंगे। विधानसभा चुनाव की घोषणा जनवरी के प्रथम सप्ताह में हो सकती है। मार्च के पहले हफ्ते में नई सरकार के गठन की उम्मीद है। और यहाँ पर जब आप नीचे पढ़ेंगे, आप देखिए 5 जनवरी के बाद कभी भी उत्तर प्रदेश, पंजाब सहित 5 राज्यों के विधानसभा चुनाव की घोषणा हो सकती है। चुनाव आयोग ने तैयारी तेज कर दी है। अगले हफ्ते से चुनाव आयोग इन राज्यों में दौरा शुरू करने जा रहा है, यानी 5 जनवरी के बाद कभी भी लग सकती है, 10-15 जनवरी कभी भी लग सकती है। अब आप मान सकते हैं कि मुश्किल से 20 से 25 दिन का वक्त शेष बचा है आचार संहिता लगने में। अगर आपको याद हो तो माननीय उप मुख्यमंत्री जी के द्वारा ये घोषणा किया गया था कि यूपी सरकार ने निकाल लिया है 69,000 शिक्षक भर्ती विवाद का हल। बाकायदा उन्होंने एक ट्वीट करके भी इसके बारे में जानकारी दी थी, हालांकि बाद में वो ट्वीट डिलीट कर दिया गया था। उत्तर प्रदेश में 69,000 सहायक अध्यापकों की भर्ती में आरक्षण विवादित मामला शांत होने का नाम नहीं ले रहा है। आप स्क्रीन पर एक आर्टिकल देख पा रहे होंगे, ओबीसी आरक्षण के मुद्दे पर सपा का वॉकआउट।
मात्र इतना बता दें कि जो राष्ट्रीय पिछड़ा आयोग की रिपोर्ट आई है, या तो राष्ट्रीय पिछड़ा आयोग संवैधानिक संस्था गलत है और या तो उस रिपोर्ट का लागू करा दे। बस इतना मैं चाहता हूं, मैं कुछ नहीं बोलना चाह रहा हूं।
उस रिपोर्ट का
जो राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग ने जो इस आरक्षण महाघोटाले में रिपोर्ट दी है, क्या उसका अनुपालन करेंगे, इतना मैं जानना चाहता हूं।
हाँ
या तो राष्ट्रीय पिछड़ा आयोग की रिपोर्ट गलत है, इतना मैं तो पूछ सकता हूं बस।
ठीक है, माननीय मंत्री जी, माननीय मंत्री जी।
माननीय सभापति जी, राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग एक संवैधानिक संस्था है, उनकी कोई भी रिपोर्ट सरकार के पास आएगी तो हम उसको दिखवा लेंगे।
ठीक
आप ये सदन को कह दीजिए मेरे पास रिपोर्ट नहीं आई। मैं इतना माननीय सभापति महोदय, नहीं नहीं नहीं, इतना कह दे नहीं आई है।
अरे ना आएगी तो दिखवा लेंगे।
माननीय सभापति महोदय, राष्ट्रीय पिछड़ा आयोग की रिपोर्ट।
ये दूसरी सूचना है।
ऐसे घोषणा के बाद से अभ्यर्थियों को उम्मीदें थीं कि जिस प्रकार से आरक्षण विवादित मामला उत्तर प्रदेश में तूल पकड़ा और जिस प्रकार से आयोग ने अपनी रिपोर्ट सबमिट की, उसके आधार पर अब प्रदेश सरकार झुक करके इन अभ्यर्थियों को इनका हक दे सकती है। लेकिन दिनांक 17 दिसंबर 2021 को सदन में माननीय बेसिक शिक्षा मंत्री जी ने स्पष्ट शब्दों में कहा कि आरक्षण में कोई भी घोटाला नहीं हुआ है। साथ ही उनके द्वारा यह भी कहा गया कि कमेटी अपनी रिपोर्ट सौंपेगी तो उस पर विचार किया जाएगा। मतलब उन्होंने साफ तौर पर इनकार कर दिया कि कमेटी ने उनको रिपोर्ट अभी तक नहीं भेजी है। ये सिर्फ उत्तर प्रदेश में बेरोजगार अभ्यर्थियों का हाल नहीं है, अन्य राज्यों में भी जहां विपक्षी पार्टियों की या फिर दूसरे दलों की सरकार है, वहां पर भी इसी प्रकार से बेरोजगारी के मुद्दे को अनदेखा किया जा रहा है। आप स्क्रीन पर एक आर्टिकल देख पा रहे होंगे जो कि पंजाब से प्रकाशित हुआ है। प्रदर्शन पर पहरा, संगरूर में नींव पत्थर रखने पहुंचे सीएम, पुलिस ने बेरोजगार अध्यापकों का मुंह दबाकर चुप कराया, खामोश मुख्यमंत्री मंच पर बोल रहे हैं। यहां पर आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे एक महिला पुलिसकर्मी एक अभ्यर्थी, महिला अभ्यर्थी का मुंह दबाए हुए और यहां पर अन्य अभ्यर्थियों के भी यहां पर मुंह दबाए गए हैं ताकि ये प्रदर्शन ना कर सके उस स्टेज पर जब माननीय मुख्यमंत्री जी बोल रहे थे। और ऐसा ही वाकया देखने को मिला लखनऊ में जब माननीय गृह मंत्री जी और माननीय मुख्यमंत्री जी एक सभा को संबोधित कर रहे थे तो वहां पर 69,000 सहायक अध्यापकों की भर्ती से संबंधित अभ्यर्थी उपस्थित होकर के उनको काले झंडे दिखाने की कोशिश की और पूरा विरोध करने की कोशिश की, जहां उसके बाद से पुलिस प्रशासन बल का प्रयोग करते हुए उनको वहां से हटाया गया। आप वीडियो क्लिप देखिए।
15-16 में जब समाजवादी पार्टी की उस समय की सरकार जब वहां पर अव्यवस्था पैदा करने का प्रयास कर रही थी और भाइयों बहनों, उस अव्यवस्था के माहौल में जब डॉक्टर संजय निषाद की हत्या करने का पिछली सरकार ने प्रयास किया था, उस प्रयास फिर से आपके पास आया है आपसे कहने के लिए। हम लोग केवल कहते नहीं, याद करिए, निषाद समुदाय को ग्रामीण क्षेत्र में पश्चिमी।
ctet 2021 की परीक्षाओं के लिए आप लोग के लगातार कमेंट के माध्यम से प्रश्न आ रहे हैं कि क्या आगे की परीक्षाएं समय पर होंगी। सीबीएसई ने नोटिस जारी करके ये सूचना दी थी कि 20 दिसंबर 2021 से जो परीक्षाएं प्रारंभ हो रही हैं वो अपने नियत समय पर चलेंगी, उसमें कोई भी बदलाव नहीं किया गया। परीक्षा सिर्फ 16 और 17 का डिस्टर्ब हुआ है। 16 की द्वितीय पाली डिस्टर्ब हुई है, मतलब उसको कैंसिल किया गया, और 17 की दोनों पालियों को कैंसिल कर दिया गया। इन परीक्षा के लिए तिथियों की घोषणा अलग से आयोग के द्वारा किया जाएगा। बाकी 20 तारीख से अपनी परीक्षाएं नियत समय पर सुचारू रूप से चलने के लिए सीबीएसई ने नोटिस जारी किया था। तो 20 तारीख और उसके बाद से जो भी परीक्षाएं हैं अपने नियत समय पर होंगी। आप सभी परीक्षाओं की तैयारियां करते रहें। दिनांक 16 दिसंबर 2021 को सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय द्वारा बीटीसी 2015 बैच का जहां मूल्यांकन केंद्र था, मतलब जहां पर उनकी सेमेस्टर कॉपियां चेक की गई थी, उसमें कुछ गड़बड़ी पाई गई है। इसके बाद से जो परीक्षक थे, जो कॉपियों का मूल्यांकन कर रहे थे, उन पर कार्रवाई के संदर्भ में एक पत्र जारी किया गया। आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। बीटीसी प्रशिक्षण 2015 चतुर्थ सेमेस्टर परीक्षा वर्ष 2018 के मूल्यांकन में पाई गई त्रुटि के कारण परीक्षकों के विरुद्ध की गई कार्रवाई के संबंध में, यहाँ पर 2018 का यह मामला है और उस समय की परीक्षा में जो धांधली हुई थी या फिर यूं कहें कि गलत तरीके से मूल्यांकन किया गया था, उन टीचर्स पर अब कार्रवाई की जा रही है। आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, पूरा नोटिस जारी किया गया है और इनकी जो सैलरी है इनमें कटौती करने की यहाँ पर अनुमोदन किया गया है सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय द्वारा, और ये रिपोर्ट शासन को भेजी जाएगी। अब ऐसे बहुत से अभ्यर्थी होंगे जो कि स्क्रूटनी के प्रोसेस के तहत वो गलत तरीके से नंबर बढ़वा लेते हैं पैसे देकर के, या फिर इस प्रकार का कई बार मामला प्रकाश में आया। अगर बीटीसी 2015 बैच की बात की जाए तो वहां पर एक छात्र नेता का ऑडियो भी बहुत तेजी से सोशल मीडिया साइट्स पर वायरल हो रहा था, जिसमें गलत तरीके से पैसे लेकर के वो नंबर बढ़ाने की या फिर नंबर दिलाने की बात कर रहे थे। तो इन सब पर भी कार्रवाई हो सकती है बहुत ही जल्द, क्योंकि जिस प्रकार से पहले टीचर्स पर कार्रवाई की जा रही है, यहाँ पर साफ तौर पर लिखा गया कि स्क्रूटनी में नंबर गलत पाए गए, त्रुटि पाया गया, तो उन सब पर भी कार्रवाइयाँ हो सकती हैं। अगर सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय द्वारा बीटीसी 2015 बैच के बाद डीएलएड 2017, डीएलएड 2018 बैच के सिर्फ स्क्रूटनी के उन अभ्यर्थियों का अगर डेटा खंगाल लिया जाए जो सफल घोषित हुए थे, तो उसमें से लगभग 20 से 30% अभ्यर्थी गलत तरीके से नंबर बढ़वाए हुए होते हैं, किसी ना किसी गलत तरीके का प्रयोग करते हुए। तो केवल उन अभ्यर्थियों का भी अगर डेटा चेक कर लिया जाए तो ऐसे 20 से 30% अभ्यर्थी स्क्रूटनी के प्रोसेस के तहत जो पास घोषित किए गए थे वो फिर से फेल हो सकते हैं और इसके संबंध में जांच की जा रही है। आप देख रहे हैं 2018 परीक्षा का मामला अभी उजागर हो रहा है कि उसमें गड़बड़ियां थीं और परीक्षकों यानी टीचर्स पर कार्रवाई की गई है। निश्चित तौर पर ये सभी चीज़ें रुकनी चाहिए। ये एक अच्छा कदम माना जाएगा सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय का, ताकि भविष्य में इस प्रकार की कोई घटनाएं ना हो। और देखिए, मैं बार बार आप लोगों को सचेत करता हूं कि इस प्रकार की किसी भी घटना में सम्मिलित होने का भी सोचिएगा भी मत, क्योंकि आज नहीं तो कल ये सब चीज़ें उजागर जरूर होंगी। आज अगर आज से 20 साल बाद अगर आप शिक्षक बन जाते हैं और अगर आप इन गलत तरीकों से आपने नौकरी पाई होगी, गलत तरीके से नंबर बढ़ा करके, तो वो बाद में भी भविष्य में जाकर भी आप पकड़े जाएंगे और वहाँ से जो भी आप सैलरी लिए रहेंगे आपकी सबकी रिकवरी की जाएगी। तो इन सब भले ही आप 1-2 साल और वक्त ले लीजिए पास होने में, लेकिन गलत तरीकों का प्रयोग कभी भी नहीं करना चाहिए। इसके संदर्भ में ये बहुत ही सराहनीय कदम है सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय का। और मैं सिर्फ बीटीसी 2015 बैच नहीं बल्कि डीएलएड 2017, डीएलएड 2018 और डीएलएड 2019 बैच के स्क्रूटनी के रिजल्ट की फिर से जांच करने के लिए सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय का बहुत बहुत धन्यवाद दूंगा अगर वो इस कार्रवाई को शुरू करते हैं। दोस्तों, आप लोग का क्या कुछ कहना है कमेंट के माध्यम से जरूर बताइएगा और ऐसे ही महत्वपूर्ण अपडेट के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।